हेलो फ्रेंद्स इस वीडियो में वुलफ कि्शनर लेडक्शन के ट्रिक, और मेकनिजम के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ देखेंगे कि कले मेंशन्क और वुल्फ किषनरेडक्शन में डिफरण्स किया है तो आएए स्टुरू करते हैं वीडियो वॉल्फ किष्णर counselor reduction of L&Halds and ketones तो इसमें रियेजन कौन कौन सा यूज होता है नहीं सुना तू कियोएच और गलाइकॉल एन स्ससेलियृ को अहे रिंप cac मतलब बेजिक मेडियम में होता है और गलाइकॉल को हम सॉल्वेंट की तरहे यूज कर दो तो कोई भी LDHED और Ketone में जब हम NH2, NH2, KOH और Glycol देंगे, मतलब वुल्फ के सिने reduction करवाएंगे तो होगा क्या? सिम्पल यह LKN में convert हो जाएगा, तो इसका trick यह है कि जो C double bond O है उसको break कर देना है, मतलब इस bond को break कर देना है और फिर as it is lick देना है, तो this is the trick, तो चलिए अब हम इसका mechanism देखते हैं, चलिए, तो यह हम ketone लेते हैं और इसमें hydrogen को डालते हैं, तो यहां से इसमें हम water को निकाल देंगे, water निकालने के बाद क्या बनेगा, यहां पे O की जगे आ जाएगा N, और N के साथ है पहले से जो NH2, मतलब simple हमको इसमें से water निकाल देना है, अब हम इसमें OH- डालेंगे, OH- कहां से आएगा, हम इसको basic media में करवा रहे हैं, तो के वाएच से हमको मिलेगा OH-, OH- एक H पे attack करेगा, H पे attack करने की वज़े से N पे आ जाएगा minus, N पे minus आ जाएगा, मतलब कुछ ऐसा बन जाएगा, यहां N और NH2 की जगे आ जाएगा NH-, अब जो N पे minus है उसका क्या होगा, तो यह वाला minus जो है वो इस पे आएगा और यह वाला double bond बन जाएगा, और यह जो है, यह bond तूटके C पे चल जाएगा, इसका मतलब C पे आ जाएगा minus, C पे minus आ जाएगा, जो double bond है वो single बन जाएगा, और N double bond NH, अब जो C पे minus आ गया है, उसको हटाएगे कैसे, तो यह C पे जो minus आ गया है, वो हम हटाएगे, H2O देखे, जो यह first process से निकला था, यहाँ से H2O निकला था, तो हम इसका use यहाँ पे करेंगे, तो यह H2O से H plus को gain कर लेगा, और minus sign को हटा लेगा, अब simple क्या करेंगे, जो N double bond NH है, तो N के पास अब एक और H है, तो हम simple फिर से एक OH- डाल देंगे, OH- डालने के बाद क्या होगा, OH- फिर से इस पे attack कर देगा, यहाँ पे, और फिर से N पे एक बार minus आ जाएगा, तो यह minus जो है, वो यहाँ चले जाएगा, और यह वाला bond तूटके, फिर से C पे minus आ जाएगा, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे carbon ion formation होगा, और यह bond तो तूट चुका है, तो यह अलग हो गया, और यहाँ पे क्या है, N triple bond N, मतलब N2 gas evolve होगा इसमें से, और N2 gas evolve होगा, और एक यह carbon ion बन जाएगा, अब simple इसमें फिर से water दे देंगे, और water से यह gain कर लेगा hydrogen, तो gain करके बन जाएगा यह alkane, तो simple यह जो ketone है, वो convert हो गया alkane में, ऐसा ही सेम aldehyde की तरह होगा, तो mechanism में क्या ध्यान रखना है, कि last में alkane बन जाता है, और एक carbon ion formation होता है, और N2 gas evolve होजाता है, चली, तो अब हम देखते हैं, वुल्फ के इसनर reduction के बारे में एक important point, अगर यह एक reactant है, और उसका हमको वुल्फ के इसनर reduction करवाना है, तो trick क्या कहता है, C double bond को हटा दीजियो, simple आपका product बन जाएगा, यह cyclohexane, लेकिन अगर यहाँ पे OH है, और इसका वुल्फ के इसनर reduction करवाना है, तो यहाँ से हमको clemencion reduction का याद आता है, हम इसमें जब clemencion reduction करवाते थे, तो C double bond कायब हो जाता था, और clemencion reduction जो होता है, वो acidic medium में होता है, उसका reagent क्या होता है, ZNG और HCL, तो HCL की presence की वज़े से, यह OH निकल जाता है, वाटर बन जाता है, और OH की जगह आता है, CL, लेकिन, वुल्फ के इसनर reduction जो है, वो basic medium में होता है, तो क्या basic medium में OH पासर पड़ेगा, नहीं, OH भी as it is रहेगा, तो यह है, वुल्फ के इसनर reduction के बीच में difference, अगर reaction और वुल्फ केशनर reaction दोनों ही aldehyde और ketone को alkane में convert करने के लिए किया जाता है, यूज, लेकिन, जो clemencion reaction होता है, वो acidic medium में होता है, और जो वुल्फ केशनर reaction होता है, वो basic medium में होता है, तो चलिए बस इस वीडियो में बस इतना ही, I hope you like the video, अगर आपको ये वीडियो प प्रेस कर दिजियो, थैंक यू